इस वीडियो इस वीडियो में तक देखे के वीडियो पसंद आने पर like और चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजेगा तो सबसे पहले क्या करना है यहां पर आप वाटसेप को इस तरह से open कर लेंगे ठीक है इस तरए के इंटर्फेस्स आपको आजाएगा Acaunt बनाने के लिए नया Acaunt create करते समये यहाँ पर आपको अपना Mobile नंबर डालना है तो यहाँ पर हम अपना Mobile नंबर Sheel कर देते हैं ल 14 futures है अपना Mobile नंबर जो है डाल दिया है एक बार चेक कर लियना है कि mobile number हमें सही से डाला है उसके अलावा अब हमें next button यहाँ पर मिल जाता है यहाँ पर फड़ेगे next button है तो next button पर आपको जो है click कर देना है जैसे आप next button पर click करते है यहाँ पर इस तरह से connecting आ जाता है रहे आपने जो number डाला है वो सही number है आपको यहाँ पर OK या फिर Edit का Option मिल जाता है ठीक है यहाँ पर हम OK करेंगे हमने सही number डाला है Next window खुल जाते हैं यहाँ पर आता है Verifying your number अगर आपके इस phone में जिस phone में आप जो है अपना WhatsApp account बना ना चाते बना रहे हैं अगर उसमें वही number है जो आपने डाला है तो आपका जो है automatically verification हो जाता है बट कभी कबार क्या होता है कि हम दूसरा number डाल देते हैं जो कि हमारे इस वाले phone में नहीं होता है तो उसके लिए आपको दूसरे phone में जो OTPI आएगी जो verification code आएगा उसे ले लेना है और देन आपको उसे यहाँ पर जो है डाल देना है तो मेरे पास यहाँ पर दूसरे phone में verification code आ चुकी है तो मोई हम उसे जो है डाल देते हैं ठीक है जैसे आप डालेंगे verifying अपने आप हो जाएगा यहाँ पर verification complete लिखा आ चुका है यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको profile info डालना है मतलब आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है जरूर नहीं कि आप यहाँ पर अपना नाम ही डाले कोई भी आप जो है लगा से यहाँ पर कुछ भी डाल से कोई issue ने होगा मतलब यहाँ पर सिर्फ एज़र एक जो process होता है इसे खाली भी छोड़ा जाएगा ठीक है यहाँ से आप जो है यहाँ पर आपको profile photo लगाने का option मिल जाता है अगर अभी के time आप जो है profile photo नहीं लगाना चाहते तो इसे भी आप जो है खाली छोड़ सकते दो नहीं चीज़े option है तो आप इसे बाद में भी edit कर सकते है यहाँ पर हम next button पर click कर देते हैं यहाँ पर देखे आपको बता रहा है you are requiring to interval name यहाँ पर हम अपना कुछ भी एक जो है नाम डाल जेते हैं ठीक है यहाँ पर next button पर दबाएंगे इस तरह से loading लेगा यह इंट्रलाइजेशिंग प्लीज वेट आ चुका है थोड़ा वेट कीजिए और इस तरह से आपके सामने जो है आपके सारी मतलब whatsapp आ जाता है तो इस तरह से आप अपना whatsapp अकाउंट बना सकते है अब आपके फोन में जो जो नंबर सेव है उनके साथ आप जो है चैट वगएरा कर सकते हैं यहाँ पर आपको स्रेंड कर सकते हैं